के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। अगर आप यूपी से deled करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले इस ऑफिशियल वेबसाइट पर अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करना ही होगा। रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करने के बाद ही आपका जो एडमिशन है वो कंफर्म होगा। किसी भी कंडीशन में विदाउट रजिस्ट्रेशन वाले स्टूडेंट्स को एडमिशन नहीं मिलेगा, चाहे आप दुनिया के किसी भी कोने से हों, कैसे भी स्टूडेंट्स हों, रजिस्ट्रेशन करना कंपलसरी है। इस वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना कंपलसरी है UP D.EL.ED के, उसके बाद ही आगे की जो प्रोसेस है वो आप कर पाएंगे। तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो 9 अक्टूबर रखी गई है। तो 9 अक्टूबर तक का आप बिल्कुल भी वेट ना करें, ठीक है। 9 अक्टूबर का बिल्कुल भी वेट ना करें, ये चीज़ आपको बताई जा रही है। 9 अक्टूबर से पहले ही आप अपना फॉर्म फिल कर लें, क्योंकि लास्ट डेट से 4 से 5 दिन पहले ही जो वेबसाइट है वो पूरी तरह से सर्वर डाउन हो जाता है और फिर उसमें आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। ये चीज़ आपको समझाई जा रही है, इसलिए बाद में आप परेशान ना हो, ठीक है। इसके साथ ही बहुत सारे स्टूडेंट्स के यहाँ पर ये कह रहे हैं, ठीक है, कि जो counselling fees ऑनलाइन जमा होगी, ठीक है, इसी वेबसाइट पर counselling fees जमा होगी, ठीक है, यहीं पर आपको काउंसलिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहीं पर आपकी जो counselling fees है वो आप जमा करेंगे ऑनलाइन। तो सबसे पहले तो आपको पाँच हज़ार रुपये देना होंगे, ठीक है। पाँच हज़ार रुपये देने के बाद ही जो आप फीस जमा करेंगे ये पाँच हज़ार रुपये ऑनलाइन, इसके बाद ही आपको कॉलेज सेलेक्ट करना है, ठीक है। कॉलेज सेलेक्ट करने के लिए मिलेगा, उसमें आप कितने भी कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हैं, अनलिमिटेड, उसकी कोई लिमिट नहीं है, ठीक है। यूपी के सारे कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन कॉलेज सेलेक्ट करने के बाद अगर कॉलेज नहीं मिला, बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स आए, अगर कॉलेज नहीं मिला तो क्या ये पाँच हज़ार रुपये आपके वापस होंगे? तो ये जो पाँच हज़ार रुपये हैं ये बिल्कुल भी आपके वापस नहीं हो पाएंगे। इसलिए आप अपनी जो काउंसलिंग है वो ऑनलाइन काउंसलिंग सोच समझ कर कराएं, ठीक है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें, पाँच हज़ार रुपये जो है वो वापस आपके नहीं हो पाएंगे। इसलिए आप मैक्सिमम कॉलेज को सिलेक्ट करें। कितना मैक्सिमम मतलब अधिक से अधिक, ठीक है। नोटिफिकेशन में कहीं पर भी ये जो बात है वो नहीं बताई गई है कि पाँच हज़ार रुपये जो है वो वापस होंगे या नहीं होंगे, ठीक है। तो इस चीज़ का आप खास ख्याल रखें कि पाँच हज़ार रुपये जो है वो आपके वापस होना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल, अगर आप ऑनलाइन काउंसलिंग कराएंगे तब, ठीक है, अगर आप ऑनलाइन काउंसलिंग कराएंगे तब। लेकिन अगर आप हमारे थ्रू एडमिशन लेना चाहते हैं, ठीक है, अगर आप हमारे थ्रू एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपकी जो फीस रहेगी दोनों साल की, ठीक है, दोनों साल की ये शुल्क रहेगा आपका btc deled का पचपन हज़ार रुपये। कितना? पचपन हज़ार रुपये। इसके अतिरिक्त आपसे कोई भी जो पैसा है वो एक्स्ट्रा पैसा नहीं लिया जाएगा, ठीक है। ये दोनों साल की आपकी फीस है। वैसे अगर आप डायरेक्ट ऑनलाइन काउंसलिंग कराएंगे, खुद से काउंसलिंग कराएंगे तो और कॉलेज में जाएंगे आप तो इकतालीस हज़ार रुपये लिए जाएंगे आपसे एक साल के, एक साल के इकतालीस हज़ार और दूसरी साल के भी आपको इकतालीस हज़ार रुपये देना ही पड़ेंगे। ये जो फीस आपको बताई जा रही है ये केवल अभी के लिए ऑफर है, ठीक है। आप ये ना सोचें कि 9 अक्टूबर के बाद आप कॉन्टैक्ट करेंगे तो इसी फीस में हो जाएगा, तो बाद में इस फीस में नहीं हो पाएगी। ये फीस जो है वो बढ़ सकती है, ये रजिस्ट्रेशन की संख्या पर डिपेंड करता है, ये चीज़ आपको बताई जा रही है। ये फीस आपकी अभी के लिए है, ठीक है, 9 अक्टूबर से पहले पहले के लिए अगर आप सीट बुक कराते हैं तब, ठीक है। अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। और जो फीस है वो आप आसान किस्तों में जमा करने की सुविधा है, ऐसा नहीं है कि सारा पैसा आपसे एक ही बार में लिया जाएगा। आप दस-दस या पंद्रह-पंद्रह हज़ार करके जो है वो फीस पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद एक चीज़ और यहाँ पर बता दें, आपसे किसी भी तरह का एग्जाम फॉर्म का पैसा नहीं लिया जाएगा, यानी कि जो परीक्षा फॉर्म होता है, और इसके साथ ही प्रैक्टिकल फीस भी आपसे कुछ भी नहीं ली जाएगी, ठीक है। और इंटर्नशिप में आपको विशेष सुविधा जो है वो प्रदान की जाएगी। इसके साथ ही आपको कॉलेज आना नहीं है, आपका जो एडमिशन है वो नॉन अटेंडिंग होगा। आपको एडमिशन के लिए कॉलेज आना होगा, एग्जाम देने के लिए कॉलेज आना होगा और प्रैक्टिकल देने के लिए जो है वो कॉलेज आना ही होगा, ठीक है। इन तीन काम के लिए आपको कॉलेज आना ही होगा। बाकी आप अधिक जानकारी के लिए ये जो नंबर आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। एक बार फिर आपको बता दें, ये जो फीस है वो केवल 9 अक्टूबर से पहले सीट बुक कराने पर है, ठीक है। 9 अक्टूबर के बाद जब रजिस्ट्रेशन की संख्या पता चल जाएगी, उसके बाद फीस अगर बढ़ती है तो बढ़ी हुई फीस ही आपसे ली जाएगी। अगर आप उससे 9 अक्टूबर से पहले सीट बुक कराते हैं तो आपका इसी फीस में दोनों साल का जो deled कोर्स है वो कंप्लीट करा दिया जाएगा। अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पर जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं। एक बार फिर मैं आपको बताऊंगा, अगर आप खुद से काउंसलिंग कराएंगे, ठीक है, अगर आप खुद से ऑनलाइन काउंसलिंग कराएंगे तो वहाँ पर जो पाँच हज़ार रुपये आपके जमा हो रहे हैं, ठीक है, और कॉलेज आपको नहीं मिला पाँच हज़ार रुपये जमा करने के बाद, तो वो जो पैसा है वो आपका फंस सकता है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर कीजिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हुए एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching.